नमस्कार, हेलो एवरीवन, आई होप आप सब अच्छे होंगे। आज हम बात करेंगे कुछ ऐसे चीज़ों के बारे में जो आपके लीवर को साफ़ रख सकते हैं। घर बैठे किस चीज़ का आप सेवन करें जो आपके लीवर को साफ़ रखे। सो, ऐसे ड्रिंक्स के बारे में हम बात करेंगे, कुछ चीज़ों के बारे में जिसको आपको घर बैठे सेवन करना है और अपने लीवर के टॉक्सिन्स को बाहर निकालना है। जैसे आपके लीवर में toxins इकट्ठा हो जाते हैं तो आपको कई सारी चीज़ें झेलनी पड़ती है, जिससे आपका मन चिड़चिड़ा रहता है, शरीर में थकावट बनी रहती है, आप ज़्यादा काम भी नहीं करते हैं तो नींद ज़्यादा आने लग जाती है, थकान महसूस होती है, आपका पेट साफ़ नहीं हो पा रहा है, चिड़चिड़ापन फील होता है, आपके स्किन में पिंपल बनने लग जाती है, साथ में कुछ रैशेज़ आ जाते हैं लीवर के करके जब आपके toxins इकट्ठा हो जाते हैं। साथ में जब आप टेस्ट कराते हो आपके हार्मोन भी इम्बैलेंस मिलते हैं, साथ में आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है, जो bad cholesterol होता है वो भी बढ़ जाता है। कई सारे ऐसे सिम्टम देखने को मिलते हैं। इससे पता लगता है कि आपका लीवर जो toxins है वो बाहर नहीं निकाल पा रहा है और आपके शरीर में इकट्ठा हो रहा है, खून में जो गंदगी है वो इकट्ठी होती जा रही है। तो कैसे इस गंदगी को आप बाहर निकालें जिससे आपकी बॉडी हेल्दी रह सके। अब जैसे ईजिली जब आपकी बॉडी में जो ये toxins है वो इकट्ठे होने लग जाते हैं, आपका लीवर ऑलरेडी वीक है, जिसके करके वो जो बॉडी के जो toxins है वो बाहर नहीं निकाल पाता है। आप कुछ भी खाते हैं उसका एब्जॉर्प्शन होता है, लेकिन जो toxins हैं बॉडी में, जो जिस वजह से आपकी जो गंदगी पेट में इकट्ठा हुई है, कुछ भी आपने खाया तो लीवर उसको बाहर नहीं निकाल पाता है, तो इसी वजह से आपको ये सिम्टम झेलने पड़ते हैं। इससे आपको शो होता है कि आपका लीवर वीक है। तो किन आप चीज़ों को इंटेक करें जिससे आप अपने लीवर के toxins को बाहर निकाल सकते हैं। सबसे पहली जो चीज़ है वो आप हफ्ते में आप Fasting करें, ठीक है, आप भूखे रहें, ज़्यादातर उस समय आप पानी का इंटेक करें, पूरे दिन खाना ना खाएं। इससे आपका नेचुरली डिटॉक्सिफिकेशन होगा, आपके बॉडी में जो गंदगी इकट्ठा हुई है वो नेचुरली डिटॉक्सिफिकेशन होगी। इससे क्या होता है, आप कुछ भी जैसे आप पूरा दिन कुछ नहीं खा रहे हैं तो आपकी बॉडी को ज़्यादा कहीं भी एनर्जी नहीं लगानी पड़ रही है, बस आप पानी का इंटेक करें, जो भी toxins है वो पानी के ज़रिए बाहर निकल जाएंगे। तो हफ्ते में एक दिन Fasting ज़रूर करें। सेकंड जो चीज़ है बोरेक्स। बोरेक्स को हम हिंदी में सुहागा बोलते हैं। इसको आपने क्या करना है, उसको अच्छे से पीस लें। पीसने के बाद उसको अच्छे से तवे पे गरम कर लें। जब वो गरम हो जाए उसको एक चुटकी गुनगुने पानी में डाल के उसको आप हफ्ते में एक बार ही इंटेक करें। इससे आपके जो बॉडी के जो toxins है वो बाहर निकल जाएंगे। ये एक बेस्ट डिटॉक्सिफिकेशन ड्रिंक है जिसे आपको सिर्फ वीक में एक बार ही लेना है। इसको आप खाना खाने के बाद लें, लेकिन हफ्ते में एक बार ही इंटेक करें।
नेक्स्ट, आप जब भी खाना खाते हैं साथ में आप गुड़ का इंटेक कर सकते हैं। थोड़ा सा गुड़ है आप उसको खा सकते हैं। जो आपके पेट में जो एंजाइम्स होते हैं जो आपके एब्जॉर्प्शन में हेल्प करते हैं, खाने को पचाने में हेल्प करते हैं, वो उसको बढ़ाता है। जैसे आप गुड़ का इंटेक करते हैं, जो एंजाइम्स होते हैं गैस्ट्रिक एंजाइम जूसेस, उसको बढ़ाता है और ईज़िली आपका जो फूड है उसका ईज़िली एब्जॉर्प्शन हो जाता है, डाइजेस्ट हो जाता है, तो आपके ये डाइजेस्टिव सिस्टम में हेल्प करता है, साथ में आपके टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में हेल्प करता है। तो आप थोड़ा सा गुड़ डेली इंटेक कर सकते हैं खाना खाने के बाद। लेमन वाटर का इंटेक करें डेली। आप खाली पेट गुनगुने पानी में सुबह मॉर्निंग में आधा लेमन पानी में डाल के डेली आप सुबह मॉर्निंग ले, इससे भी आपके जो बॉडी के जो toxins है वो बाहर निकलेंगे और आपके लीवर की भी डिटॉक्सिफिकेशन होगी, आपका लीवर भी साफ रहेगा, हेल्दी रहेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे डिटॉक्सिफिकेशन जूस के बारे में। आप बाहर से एक पेठा ले आए, उसके छोटे-छोटे पीसेस करके उसको अच्छे से मिक्सी में मिक्स कर लें, उसका जूस एक ग्लास निकाल लीजिए। इसको आप खाली पेट भी ले सकते हैं या फिर खाना खाने के आधे घंटे बाद भी इंटेक कर सकते हैं। साथ में कुछ ऐसी हैबिट बना लीजिए, जैसे चाय का इंटेक आप करते हैं तो उसको लेमन टी में चेंज कर दीजिए या ग्रीन टी में चेंज कर दीजिए। इससे भी आपका डिटॉक्सिफिकेशन भी होगा। और कई जैसे लोग दूध की चाय पीते हैं उससे शरीर में जो है एसिडिटी बढ़ने लग जाती है, गैस बनने लग जाती है। और एक कई लोगों को होती है हैबिट सुबह खाली पेट चाय लेने की, उसको भी आप बंद कर दीजिए। आप इसकी जगह ग्रीन टी ले सकते हैं या फिर लेमन टी का इंटेक कर सकते हैं, जो बिना दूध की चाय होती है उसका ही इंटेक करें। साथ में अपनी जो पानी का इंटेक है वो बढ़ा दीजिए। लेकिन जो सिरोसिस के पेशेंट होते हैं उन्हें डेढ़ लीटर ही पानी पीना चाहिए, ज़्यादा पानी नहीं पीना चाहिए, क्योंकि ऑलरेडी उनके पेट में फ्लूइड इकट्ठा हुआ है, तो हम उनको रिकमेंडेड करते हैं कि पानी का इंटेक कम ही करें जो सिरोसिस के पेशेंट होते हैं। लेकिन जो नॉर्मल पेशेंट होते हैं, जैसे फैटी लीवर वाले पेशेंट होते हैं, उन्हें ज़्यादा पानी का इंटेक करना चाहिए जिससे उनके toxins बाहर निकले। सो, अपनी डाइट पे ध्यान दीजिए, जैसे बाहर की चीज़ें आप खाते हैं उसको आप अवॉइड करिए, अपनी डाइट पे ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान दीजिए। अगर कोई भी ऐसी प्रॉब्लम आपको झेलनी पड़ रही है, लीवर से रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, हमारे नीचे दिए नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं, हमारी टीम से सलाह ले सकते हैं, अपनी प्रॉब्लम का राइट सोल्यूशन लीजिए और ध्यान रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care.